नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। आज हम बात करेंगे प्रदेश से आ रहे बिहार मजदूरों के बारे में। प्रदेश समेत देश में कोरोना मरीजों की संख्या में लगातार वृद्धि हो रही है। ऐसे में pravasi majdur एक बार फिर से अपने प्रदेश लौट रहे हैं। ऐसे में अब राज्य सरकार मजदूरों को रोजगार और बंदोबस्त करने की कवायद तेज कर दी है। इसके अंतर्गत तुरंत रोजगार मुहैया कराने वाले सभी संबंधित विभागों को कहा गया है कि अपने यहाँ चल रही तमाम योजनाओं की पूरी सूची और उसके माध्यम से पैदा होने वाले रोजगार के सभी संभव अवसरों को जल्द तैयार कर लें। इसमें मुख्य रूप से रोजगार से जुड़े रोजगार परख विभाग शामिल हैं। इसके तहत ग्रामीण कार्य विभाग, ग्रामीण विकास विभाग, पथ निर्माण विभाग, भवन निर्माण विभाग को शामिल किया गया है। इसमें रोजगार सृजन को लेकर बैठकों का दौर जारी है। महाराष्ट्र समेत अन्य राज्यों में लॉकडाउन जैसे हालात को देखते हुए बिहार में अप्रवासी कामगारों की संख्या आने वाले कुछ दिनों में तेजी से बढ़ने के आसार हैं। इसके साथ ही विभाग ने इसको लेकर कार्य करना शुरू कर दिया है, जिसके तहत विभाग अनुमंडलीय अधीक्षण अभियंता के कार्यालयों में योजनाओं का नाम, कार्य स्थल और ठेकेदारों के नाम, फोन नंबर समेत पूरी सूची प्रदर्शित की जाएगी, ताकि रोजगार मांगने वालों की समुचित जानकारी मिल सके। जिसके तहत ग्रामीण कार्य विभाग ने सड़क बंदोबस्ती या निर्माण के अलावा पथ निर्माण में सड़क से जुड़ी तमाम योजनाएं शामिल है। इधर ग्रामीण विकास विभाग ने मनरेगा के अंतर्गत पौधारोपण समेत अन्य सभी कार्यों को शामिल किया है। आइए जान लेते हैं आखिर वो कौन कौन सी योजनाएं हैं जिसके तहत प्रवासी मजदूरों को काम दिया जाएगा। भवन निर्माण से जुड़े कामगार हैं वो अपना निबंधन करा सकते हैं, जिसमें राजमिस्त्री, मजदूर, इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर आदि निबंधन करा सकते हैं। भवन निर्माण कामगारों को श्रम संसाधन की ओर से कपड़ा और स्वास्थ्य मद में सालाना पचपन सौ सालाना दिया जाएगा। कामगारों को औजार खरीदने के लिए भी सहायता दी जाएगी। साथ ही बच्चों की पढ़ाई, श्रमिकों की मौत या अपंगता आदि में भी सरकार की ओर से सहायता दी जाएगी। विभाग के पास अभी जानकारी आई है कि कुछ प्रवासी दोबारा बिहार से जाने लगे हैं। वैसे श्रमिकों को बिहार सरकार की ओर से बताया जा रहा है कि प्रवासी दुर्घटना बीमा योजना का लाभ उठा सकते हैं। इन योजनाओं में किसी प्रवासी की मौत होने पर एक लाख की सहायता दी जाती है, जबकि अपंगता पर पचहत्तर हजार रुपये की सहायता की राशि प्रदान की जाएगी। इधर श्रम संसाधन विभाग के प्रधान सचिव मिहिर कुमार सिंह ने कोरोना और कई राज्यों में हुए लॉकडाउन को देखते हुए प्रवासी श्रमिकों के लिए टोल फ्री नंबर जारी किया है। यह टोल फ्री नंबर है one eight double zero three four five six one three eight. इस नंबर पर फोन करेंगे तो अधिकारी व कर्मी लोगों से सीधे आप सवाल पूछ सकते हैं और उसका जवाब भी ले सकते हैं। इसकी सहायता वो आपकी सहायता जरूर करेंगे। इसके लिए विभाग ने तीस अप्रैल तक के ड्यूटी रोस्टर भी जारी कर दिया, जिसमें सभी अधिकारियों के काम को बांटा गया है। यह नंबर चौबीस घंटे चालू रहेगी। इस नंबर पर बिहार आने वाले श्रमिकों की पूरी जानकारी दी जाएगी और उनको सहयोग भी किया जाएगा। कोरोना काल में अगर कोई बिहारी लौटकर आता है तो उसे सरकारी योजनाओं का लाभ मिलेगा। इसको लेकर श्रम विभाग ने तैयारी शुरू कर दिया। विभाग के पोर्टल व वेबसाइट पर निबंधित श्रमिकों को अब फिर से विभागीय योजनाओं की जानकारी दी जाएगी। दरअसल कोरोना के बढ़ते संक्रमण को लेकर एक बार फिर से कुछ राज्यों में लॉकडाउन लगा है। यहाँ के श्रमिक दोबारा बिहार लौटने लगे। बिहार लौटने वाले प्रवासी कामगारों को सरकार की योजनाओं से जोड़ने के लिए श्रम संसाधन ने दो हज़ार बीस में एक पोर्टल विकसित किया था। चूंकि कोरोना के चलते श्रम संसाधन के पास श्रमिकों के आंकड़े भी नहीं थे। इसलिए प्रवासियों की संख्या जानने के लिए विभाग ने पोर्टल और वेबसाइट के माध्यम से प्रवासियों का निबंधन शुरू किया था। दोबारा से उसी पोर्टल के माध्यम से निबंधन करने की तैयारी की जा रही है। इस पोर्टल के माध्यम से पिछली बार पच्चीस लाख से अधिक मजदूरों का निबंधन किया गया था और उन्हें सरकारी योजनाओं का लाभ भी दिया गया था। विभाग के मंत्री श्रवण कुमार ने कहा कि हम बिहार वापस लौटने वाले प्रवासी मजदूरों को तत्काल जॉब कार्ड बनाकर देने को तैयार हैं। सभी अधिकारियों को निर्देश दिया है कि जरूरतमंदों को दो दिन के अंदर जॉब कार्ड मुहैया कराया जाए। इसके साथ ही उन्होंने मनरेगा के तहत काम कराने की भी बात कही है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।